हेलो फ्रेंड्स, यदि एक किलो चीनी का मूल्य अड़तालीस रुपये है तो आठ सौ पच्चीस ग्राम चीनी का मूल्य क्या होगा। यहाँ पर हमने एग्जाम्पल के लिए आठ सौ पच्चीस लिया है, आप सात सौ पंद्रह, छह सौ पचास, पाँच सौ बावन कुछ भी ले सकते हैं। तो आइए हम सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले देखेंगे हमें क्या दिया हुआ है। तो एक kilogram चीनी का मूल्य अड़तालीस रुपये दिया हुआ है। अब हमें मालूम है कि एक kilogram में होता है एक हज़ार ग्राम, तो एक हज़ार ग्राम चीनी का मूल्य भी कितना हो जाएगा, अड़तालीस रुपये। अब इसी से हम एक ग्राम चीनी का मूल्य निकाल लेंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, अड़तालीस में एक हज़ार को डिवाइड कर देंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, zero point zero four eight rupees. अब यह कीमत किसकी हो गई है, एक ग्राम चीनी की। अब हमारे पास एक ग्राम चीनी की कीमत आ गई है, इसी से हम आठ सौ पच्चीस ग्राम चीनी की वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं। जो एक ग्राम की कीमत है उसमें हम आठ सौ पच्चीस को मल्टीप्लाई कर आठ सौ पच्चीस ग्राम चीनी का मूल्य मालूम हो जाएगा।
तो इससे हमें।
Zero point zero four eight में आठ सौ पच्चीस का मल्टीप्लाई करने पे हो जाएगा thirty nine point six rupees, उनचालीस रुपये छः पैसे। ये हो गया आठ सौ पच्चीस ग्राम चीनी का मूल्य। अब यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए हमने ये लिया था, सपोज आप कुछ भी ले सकते हैं, सात सौ पचास ग्राम, छः सौ पंद्रह ग्राम, चार सौ बारह ग्राम, कुछ भी आप वैल्यू ले सकते हैं और इजीली इस फॉर्मूले से मूल्य निकाल सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.